इसकंद पुराण में उस व्रत का नाम है चंद्र सहस्त्र व्रत ठीक है अगर आप सुन रहे हैं तो आना इसकंद पुराण का चंद्र सहस्त्र व्रत संपून पाप को मरने से पहले समात करकर भगवान का दर्शन पाने का लक्ष है चंद्र सहस्त्र व्रत क्या करना इसमें शोला कलश जिसके अंदर सुन्दर दूद बरना क्या लेना इसमें सोला कलश में दूद बरना दूद भरकर उसके ऊपर एक एक पलेक रखकर उसमें मिठा रखना कुझ में मीठा बना कर और दोदशी तिथी शुकल पक्षकी पड़े दोदशी तिथी शुकल पक्षकी ओकलश सोला ब्रहम्मनों को उनके जोड़े के समेत त्यक लगा कर भेट कर देना महाराज सास्तर कहता है कि मरत्यू की सया पर जाने से पहले एक बार चंदर सहस्तर भृत जो कर लेता है बस इतना याद रखना जब तक वो कलश आप ना दे दे तब तक अन ना पाए भले तुम सुबर दस वज़े दे तो दस वज़े के बाद कूँ काओ मना नहीं है पर जब तक वो कलश ना जाए तक अन का भाग गरंड ना करा चंदर सहस्तर क्या होता इससे तो कहा ये वो व्रत है जो दक्षिन दे दिशा ने यमराज से पूछा था कि एसा कोई व्रत बताओ जिसको व्यक्ति पाप करम भी कर लिया मान लो पापी रहा है जंसार में पेदा हुआ है तो दुनिया में आए हो तो ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसने पाप ना किया रिशत देव जी माराज ने जड़भरत को ग्यान दिया था अपने पुत्र को ग्यान दिया था कि चार इस्थान पर हर व्यक्ति से पाप होता है पहला जाड़ू लगाते समय चोटे चोटे जीव मर जाते हैं उसका पाप माते चड़ जाता है दूसरा अगनी जलाते समय रोटी बनाओ तो चूला जला रहे हो तो उसमें पतंगे जल जाते हैं लाइट लगाई तो उसमें कीडे मर जाते हैं तीसरा कपड़े दोते समय पानी बढूषी समय चोटी से जीव मुझा जाते हैं, चोता , घर से निकल कर कई जा रहे हो आपने पाउं के नीचे चोटी चोटी travaille जीव मुझाते हैं ज़ा इसे ही उपाए इस चैनल के मात्यम से मिलते रहेंगे